खम्बा mharo Rajasthan यूट्यूब चैनल पे आप सबको घणो घणो अभिनंदन। करंट अफेयर सीरीज कर रहे हैं हम लोग, पिछले दो साल के Current Affairs आप सबने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है, थैंक यू सो मच। और जिस जिसने अभी तक चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं करना है तो क्या काम करना है, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर लो। अच्छा, कुछ बच्चों के मेरे पास फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, बच्चे परेशान हो रहे हैं, ACF का पेपर आ गया है। वैसे तो ये Current Affairs हर पेपर के लिए काम आएंगे, RAS हो, ACF हो, PATWARI हो, पुलिस हो, REET शीट, जो भी जिसके अंदर भी करंट अफेयर सिलेबस में है सब में काम आने वाले, ठीक है। लेकिन अभी पेपर को लेके बच्चों को मुश्किल हो रही है, तो छोटा सा एक कोट मिला प्यारा सा, ये जो एग्ज़ाम है, ठीक है, ये एग्ज़ाम हम दे रहे हैं अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए, हमें जॉब चाहिए, फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाहिए, कुछ को कुछ ऊंची अच्छी पोस्ट चाहिए जो ऑलरेडी जॉब में है उनको, तो आप सब दे रहे हैं। लेकिन सबसे मुश्किल एग्ज़ाम जो है हमारी लाइफ का है, और इसके अंदर ज़्यादातर लोग फेल क्यों हो जाते हैं, क्योंकि हम कॉपी करने लग जाते हैं। हम क्या करने लग जाते हैं, कॉपी करने लग जाते हैं, ठीक है। तो कॉपी करोगे तो जो अपनी एक यूनिकनेस, यूनिकनेस मतलब हर बच्चे की एक जो विशिष्टता होती है, जो अलग चीज़ होती है, उसको खोने लग जाते हैं। तो इस टाइम पे किसी को नहीं देखना है आपको, आप अपने आप को देखो, मैंने कितनी तैयारी की और मैं कितनी तैयारी उसमें इम्प्रूव कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, ठीक है। और दूसरा कोट है, इस तरह का एटीट्यूड अपना लो अभी एग्जाम में कि वो लोग क्वेश्चन देते हैं हमें ये सोच के कि बच्चों को क्वेश्चन नहीं आएंगे, और हम लोग ऐसे आंसर लिख कर देंगे कि उनको आंसर समझ में नहीं आएगा, ठीक है। ये मैं मजाक कर रही हूँ ताकि आपका मूड थोड़ा लाइटन हो, जो टेंशन वाला अरीना है ना उसको थोड़ा सा लाइटन अप कर लो। पढ़ाई करोगे कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा, पेपर उतना ही अच्छा जाएगा। तो एटीट्यूड ऐसा रखो, तैयारी पूरी करनी है, सच में नहीं बोल रही कि बिल्कुल ही आंसर कुछ भी नहीं आता हो, ऐसा नहीं करना, ठीक है। मैं Dr. Taruna Sharma Unacademy प्लस पे लाइव क्लासेस लेती हूँ, ACF RAS exam के लिए, RAS इंटरव्यू को क्रैक करने का एक्सपीरियंस है मेरे पास, फेस करने का, क्रैक करने का नहीं, सॉरी, फेस किया है मैंने दो बार, ठीक है। तो वो सारा एक्सपीरियंस आप सभी बच्चों के लिए है। ये मेरे बैचेस चल रहे हैं, टारगेट RAS इंग्लिश मीडियम ऑलरेडी शुरू हो चुका है, हिंदी मीडियम ऑलरेडी शुरू हो चुका है, अभी ज्वाइन कर लो, जो क्लासेस हो चुकी है उनकी आप सबको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। इसके साथ साथ छब्बीस अगस्त को RAS बैच कोर्स भी स्टार्ट हो रहा है बच्चों हमारा, जिसमें अलग अलग एजुकेटर्स आपको अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। उस बैच कोर्स में मेरा भी रोल है, मैं आपको Rajasthan पॉलिटी पढ़ाने वाली हूँ, तो देर ना करें, ज्वाइन कर लें। उसके साथ साथ जो ACF के बच्चे पेपर वन के लिए मुझे ज़्यादा कॉल्स आ रहे हैं अभी, जिन्होंने ऑप्शनल तैयार कर लिया है, पेपर वन तैयार करना चाहते हैं तो वो ज्वाइन कर ले, एक महीने का सब्सक्रिप्शन ले ले, पेपर टू एनवायरमेंट ऑप्शनल के नोट्स आपको मिल जाएंगे। और इसमें दस परसेंट डिस्काउंट चाहिए तो referral code RASCRACKER आप यूज़ कर सकते हैं। एक मेरे को थोड़ा सा आपसे पूछना भी था, RASCRACKER थोड़ा बड़ा referral code लग रहा हो तो बता देना, इसको चेंज भी करा देंगे, कुछ आसान सा सोच तो रही हूँ मैं, मेरे माइंड में चल रहा है, आप सब भी बताइएगा, ठीक है। फिर भी कोई बात, कोई डाउट पूछनी हो, मेरा फेसबुक पेज है RASCRACKER, यहाँ पे मुझे फॉलो कर लेना, आपके कोई डाउट हो पूछ सकते हो, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पे आप मुझसे अप्रोच कर सकते हो, पूछ सकते हो, ठीक है। referral code भूलना नहीं है, RASCRACKER।
कुछ बच्चों को दिक्कत आती है कि कैसे ऐप डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो लिंक दिया हुआ है, या फिर आप वैसे भी डालोगे गूगल प्ले स्टोर पे Unacademy लर्निंग ऐप, ठीक है, ये ऑप्शन दिखाएगा, इंस्टॉल कर लिया, ओपन। ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे यूपीएससी कैटेगरी, तो ये जो तीन लाइन और बिंदु सा बना हुआ ना, इस पे क्लिक कर देना। इस पे क्लिक कर दोगे ये चीज आ जाएगी। फिर इस पे क्लिक करना इस एरो पे, और यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन दिखेगा आपको, ऐसा एक लेंस टाइप बना हुआ, उसमें आरपीएससी टाइप कर देना। आरपीएससी टाइप करते ये दिखा देगा आपको, तो इस वाले प्लस वाले पे आप क्लिक कर देना। फिर आप बैक जाना पड़ेगा एक बार आपको, फिर यही पेज आ जाएगा। तो फिर इस एरो को दोबारा क्लिक करोगे, यहाँ पे आरपीएससी है, इसको आप ऐड कर लेना। उसके बाद जब भी स्लाइड खोलोगे, जब भी आप ऐप खोलोगे, आपका आरपीएससी ही खुलेगा, ठीक है। इसमें जब सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है, ACF वाले बच्चे तो अब एक महीने का ले लो, जो ACF RAS दोनों की कर रहे हैं वो दो साल का या एक साल का प्लान चूज कर सकते हैं, ठीक है। PATWARI वाले बच्चे छह महीने का या एक साल का प्लान चूज कर ले, बाकी सभी अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग देख लेना। कोर्सेज सारे चल रहे हैं, REET हो, पुलिस हो, कांस्टेबल हो, ठीक है, RAS हो, ACF हो, सारे कोर्सेज चल रहे हैं। और मेरा रेफरल कोड यहाँ पे आप सबको अप्लाई करना है, RASCRACKER टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए। फिर पेमेंट पे जाना, कंटिन्यू हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगी। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Rajasthan की पहली बॉक्सर कौन बनी है, पहली बॉक्सर कौन बनी है जिनको एशिया की बेस्ट बॉक्सर का अवार्ड दिया गया है, एशिया की बेस्ट बॉक्सर का अवार्ड दिया गया है। हिंदी में देखते हैं, Rajasthan की पहली महिला मुक्केबाज Rajasthan की, जिन्हें एशिया की सर्वश्रेष्ठ मुक्केबाज का खिताब जो है मिला है, इनको सम्मानित किया गया है। तो काजल शर्मा, बबीता फोगाट, अरुंधति या फिर रश्मि वर्मा। तो कौन सी इसमें हमारी मुक्केबाजी में धाकड़ गर्ल निकलने वाली है, बताओ मुझे। आ रहा है आंसर? आ रहा है? तो इसका सही आंसर है बच्चों अरुंधति, धाकड़ गर्ल अरुंधति, ठीक है, याद रख लोगे, थोड़ा सा तो याद रखना पड़ेगा, अरुंधति, ठीक है। एशिया की, एशिया की सबसे बेस्ट बॉक्सर का अवार्ड मिला है, इसमें वोटिंग हुई थी बकायदा, कोटा से बिलोंग करती है, तो अरुंधति, टीटी आएगा, कोटा याद कर लो, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो हुए थे उसमें 70 किलोग्राम कैटेगरी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, और भी बहुत सारे मेडल इंटरनेशनल लेवल पे लेके आती रहती हैं, ठीक है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर। तो न्यूज़ में क्या छपा था, आप सबका पेपर क्लियर होगा, मैं भी बताऊंगी। इस बच्चे में दम है, ACF का पेपर निकाल के आए, इस खिलाड़ी के पंच में है दम, एशिया में जमाई धाक, ठीक है। अब तो याद रखोगे अरुंधति, अब तो याद रख लोगे, फोटो को माइंड में सेट कर लो। और जब इनका इंटरव्यू हुआ तो इन्होंने एक बात कही, इन्होंने कहा, मुझे लगा अभी ACF के बच्चों को बहुत मोटिवेशन है, तो आज मैं खूब मोटिवेशन भर भर के लाई हूँ आप सबके लिए, कि इनके पिताजी ने इनको कहा कि हर मैच को ऐसे खेलो जैसे आखिरी मैच हो। वो जो चकदे वाली शाहरुख खान लास्ट मैच में स्पीच देते हैं ना, दो मिनट वाली, वो देख लो सभी फटाक से, ठीक है। और कभी भी किसी भी बाउट को हल्का मत जाने दो। कोई क्वेश्चन आया कि ये तो आसान क्वेश्चन है, ये तो मुझे आता है, तो किसी भी चीज को बहुत हल्के में मत लो। आसान क्वेश्चन, मुश्किल क्वेश्चन हमें सारे करने हैं और अपने बेस्ट एफर्ट्स दो, और आप बिल्कुल यूनिक हो, किसी को कॉपी मत करो, ठीक है। तो ये इमेज देखो, ऐसा जज्बा होना चाहिए, अरुंधति, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम सब। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वर्ल्ड की पहली नंबर की राइफल शूटर, वर्ल्ड रैंकिंग के अंदर वर्ल्ड की पहली नंबर की राइफल शूटिंग शूटर बनी है। 1 मई 2019 को ये रैंकिंग रिलीज की गई। तो क्या नाम है इनका? इंडिया से तो है ही, हमारे Rajasthan से भी है। अवनी चतुर्वेदी, अपूर्वी चंदोला, चंदेला सॉरी, अंजुम मुदगिल और अंजलि भागवत। हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी क्वेश्चन देख लो बच्चों, पढ़ लो ध्यान से। 1 मई 2019, 1 मई को कौन सा डे होता है? लेबर डे होता है। इस दिन जो है शूटिंग, राइफल शूटिंग वालों की रैंकिंग रिलीज की गई। जैसे आईसीसी वालों की आती है ना, क्रिकेट वालों की, वैसे ही। तो हमारी शूटर कौन है Rajasthan की, जयपुर से अपूर्वी चंदेला। किसको अवार्ड दिया गया है ये? किसको अवार्ड नहीं, फर्स्ट रैंकर आई है ये, ठीक है। अपूर्वी चंदेला आप सब जानते हो, इनकी इमेज पहले भी मैं आपको दिखा चुकी हूँ, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है Rajasthan वॉलीबॉल एसोसिएशन। अब वॉलीबॉल पढ़ा रही हूँ, कुछ दिमाग में आ रहा है? वॉलीबॉल एसोसिएशन अभी पूछूंगी, आना चाहिए दिमाग को वो करो। उसके मुख्य सचिव हैं हमारे, जिन्हें अभी एशियाई वॉलीबॉल परिसंघ यानी एशियाई वॉलीबॉल एसोसिएशन के फाइनेंस कमेटी के मेंबर के रूप में नियुक्त किया गया है, के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। उनके नाम क्या है? हरिचरण शर्मा, जगदीश शर्मा, राम अवतार सिंह जाखड़ और हनुमान चौधरी। क्या नाम है? वॉलीबॉल से कुछ याद आया? इस क्वेश्चन का आंसर सोचो। इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दोनों स्टूडेंट्स देख लो भाई, स्क्रीन अच्छे से देख लो आप सब लोग। अरे एक सेकेंड, गिर जाती हूँ मैं चलते चलते <laughs> ऐसे हो जाता है। हाँ, तो इसका क्या आंसर है? राम अवतार सिंह जाखड़, ठीक है। जो झाखड़ धाकड़ बंदे होंगे वही तो जाएंगे वॉलीबॉल एसोसिएशन में। और कल क्या करवाया था मैंने लास्ट क्लास में, वॉलीबॉल के एक प्लेयर का नाम बताया था जिनको महाराणा मेवाड़ अवार्ड मिल, वो महाराणा प्रताप अवार्ड मिला हुआ है। क्या नाम था उनका, कुछ याद आ रहा है? लवमीत करके मैंने याद करवाया था, लवमीत है ना, फेसबुक पे उनकी फोटो डली हुई थी, मैंने बताया था लवमीत पंजाबी नेम है, ठीक है। तो वो बल्ले बल्ले करते रहते, भांगड़ा गाते, उससे वॉलीबॉल याद करो। तो वॉलीबॉल से रिलेटेड दो चीजें, वॉलीबॉल के प्लेयर याद हो गए लवमीत, दूसरा वॉलीबॉल के जो एशियाई वॉलीबॉल एसोसिएशन है उसके अंदर फाइनेंस कमेटी के मेंबर कौन बने, नया अवतार हुआ एक वॉलीबॉल के अंदर हमारा, ऐसे याद कर लो, राम अवतार सिंह जाखड़। इमेज दिखाऊं इनकी याद करने के लिए, ये फोटो देखो इनकी, ताकि दिमाग में इमेज छप जाए, ठीक है। रिटायर्ड इंटरनेशनल वॉलीबॉल प्लेयर हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये झुंझुनू से बिलोंग करते हैं। कहाँ से बिलोंग करते हैं? झुंझुनू से बिलोंग करते हैं। पूर्वी चंदेला जयपुर से, राइट, डन हो गया। आज ज्यादातर Sports पर्सनैलिटीज करवा रही हूँ मैं बेसिकली आपको, ठीक है। हाँ, पाली से एक एथलीट है, पिछले साल बड़ा न्यूज में रही थी, इंटरनेशनल चैंपियनशिप में जो है दो दो गोल्ड मेडल जिताए हैं। फेमस नाम है, ये सबकी जबान पे होना चाहिए, ऐसे याद करो। हीना एक छोटी सी क्यूट सी बच्ची है, पालने के अंदर झूल रही है, ठीक है, एथलीट है, भागते बहुत तेज है। रितिका गुप्ता, हीना जोशी, अवनी शर्मा या फिर आरती मिश्रा, क्या नाम होगा इनका? देखो दो स्वर्ण पदक जीत के लाई है इंटरनेशनल, एक ना आधा, इकट्ठे दो, साथ साथ तो क्या नाम है पाली से एथलीट? हीना जोशी, ठीक है। क्या नाम है बच्चों? हीना जोशी। जोश जिसमें होगा वही दो दो एथलेटिक्स, वही दो दो इंटरनेशनल चैंपियनशिप जीत के लाएगा, ठीक है। तो आपको इमेज दिखाती हूँ, ये देखो एथलीट बड़ा सही भागती है ये जोश के साथ, ठीक है। कौन कौन से दो देशों की प्रतियोगिता में ये जीत के आई हैं? एक कजाकिस्तान की, एक किर्गिस्तान की, ठीक है। कजाकिस्तान किर्गिस्तान 400 मीटर रिले रेस के अंदर कहाँ से बिलोंग करती है? पाली से, और दोनों के दोनों गोल्ड मेडल इनको मिले हैं। समझ आ गई कितनी स्पोर्ट्स पर्सनैलिटीज कर ली? हीना जोशी, रामअवतार सिंह जाखड़ कर लिए, अपूर्वी चंदेला कर ली जिनका अभी नाम आया था न्यूज में थी, ठीक है। और उसके बाद बेस्ट बॉक्सर ऑफ एशिया कौन है? Boxer of Asia Arundhati, Arundhati, ठीक है। चलो अमेजिंग, आगे मूव ऑन करते हैं। सबको समझ में आ रहा है? मुझे थम्स अप का रिप्लाई दो एक, अरे आंसर दिख गया, थम्स अप का रिप्लाई दो सभी अभी चैट के अंदर, ठीक है। 10 जुलाई 2019 को Rajasthan के कौन से प्लेयर हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप के अंदर हमें गोल्ड मेडल दिलाया है? ये चैंपियनशिप कहाँ पे हुई थी? कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप, लिफ्टिंग चैंपियनशिप, ये हुई थी समोआ न्यूजीलैंड के अंदर। समोआ न्यूजीलैंड में समोसे जैसा नाम लग रहा है ना, वेट उठाने के लिए, भारी भरकम वेट उठाने के लिए बंदा भी हट्टा कट्टा तकड़ा होना चाहिए। तो नाम क्या क्या है देखो, मनीष खंडेलवाल, धीरज चौधरी, दिनेश शर्मा, अजय सिंह शेखावत। तो नाम समझ में आ रहा है, समोआ न्यूजीलैंड में वेट लिफ्टिंग में, ठीक है। शेखावट के अंदर लास्ट में वेट आ रहा है, वेट लिफ्टिंग, ऐसे याद कर लो, शेखावट वेट लिफ्टिंग, कभी नहीं भूलोगे। वेट लिफ्टिंग के अंदर Commonwealth weight lifting Samoa New Zealand में हुई थी, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। 77 किलोग्राम वाली जो वेट कैटेगरी है इनकी, ठीक है, कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये भी झुंझुनू से भाई, झुंझुनू के लोग बड़े Sports में आ रहे हैं, ठीक है। राम अवतार सिंह जाखड़, ठीक है, और दूसरे अजय सिंह शेखावत और जाखड़, ठीक है, झुंझुनू चिड़ावा तहसील खुडोद से बिलोंग करते हैं। इमेज देखो, गोल्ड मेडल दिलवाया है इंडिया के लिए, ठीक है। अच्छा, और ये इमेज सही से याद रख लेना, बिठा लेना दिमाग में, फीड कर लो इसको। 77 किलोग्राम कैटेगरी, ठीक है। इन्होंने जो उठाया, ये जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुई थी, एक और मैं बता रही हूँ इनका, गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया, इसके अंदर भी इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता है। ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में जो सीरीज चल रहा था, ठीक है, 338 किलोग्राम वेट कैटेगरी, 148 प्लस 90 किलोग्राम, इसमें इन्होंने इतना वेट उठाया था। वैसे जो इनकी वेट क्लास है, नॉर्मल वेट क्लास है, वो 77 केजी है, ठीक है। याद रख लोगे ये पॉइंट, याद रख लेना सभी। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan की तैराक स्विमर कौन है जिन्होंने हाल ही में, ये पिछले साल के हैं सारे Current Affairs 18-19 के, ठीक है, इंग्लिश चैनल को पार किया है, इंग्लिश चैनल को पार किया है। गौरवी सिंघवी, भक्ति शर्मा, राजवीर चौहान या फिर कुलदीप बिश्नोई। अब ये इंग्लिश चैनल को पार किया मतलब पानी में गई हैं, ठीक है। और हमारी जो भारत की प्राचीन सभ्यता है, जब हम नाम लेते हैं तो कौन सी नदियों का नाम सबसे ऊपर आएगा? इधर सिंधु नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र, इनका नाम आएगा। तो याद कर लो, ये सिंधु नदी को पार करके इंग्लिश चैनल को पार करने गई है, तो आपको नाम याद हो जाएगा, सिंधवी, सिंधवी से सिंघवी, और क्या नाम हो गया, गौरवी सिंघवी। इंग्लिश चैनल को किसने पार करवाया है? गौरवी सिंघवी ने। याद हो रहा है?
इनकी इमेज भी दिखाती हूँ, ये देखो, ये तो छोटी सी बच्ची सी हैं और देख लो नाम बड़े बड़े कर दिए, हम यहाँ पे जॉब के लिए तरस रहे हैं ना। गौरवी सिंघवी कहाँ से बिलोंग करती है? उदयपुर, मेवाड़ से, हमारे मेवाड़ से आओ, ठीक है। अच्छा, 23 अगस्त 2019 को इन्होंने पार किया था। ये कितने घंटे की यात्रा की इन्होंने? इसमें देखो गौरवी सिंघवी आए ना, 13 नंबर याद कर लो, 23 अगस्त, ठीक है। और चांस की बात देखो अभी भी अगस्त ही चल रहा है ना। हाँ, आज 23 अगस्त तो नहीं है, एक सेकेंड, आज 23 अगस्त है क्या? हाँ, आज 23 अगस्त ही है, मतलब एग्जैक्टली पिछले साल 23 13, 13 दूनी 26 होता है, उसको 28 कर दो, तो 13 घंटे 28 मिनट की पूरी जो इनकी वो थी उसमें चैनल पार किया। और कब किया? 23 अगस्त को किया, ठीक है। डेट नहीं पूछेगा कोई, गौरवी सिंघवी उदयपुर इतना ही पूछेंगे, ठीक है। चलो अच्छा, अब जो है एक प्रिट्जर पुरस्कार है वास्तुकला का। प्रिट्जर पुरस्कार वास्तुकला का मतलब आर्किटेक्चर का प्रिट्जर पुरस्कार जो है इसको नोबेल प्राइज के मुकाबले माना जाता है, ठीक है। आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज इसको बोलते हैं प्रिट्जर पुरस्कार। ये पुरस्कार मिला उन व्यक्ति को भारत से जिन्होंने जयपुर का विद्याधर नगर डिजाइन किया। जयपुर का कौन सा नगर डिजाइन किया? विद्याधर नगर इन्होंने डिजाइन कर दिया। तो उनका नाम पूछा है, क्या नाम है इनका? बालकृष्ण वी दोषी, अब्दुल कुरैशी, सुंदरलाल बहुगुणा या फिर गोपाल सिंह भाटिया, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देखो, architect of Vidyadhar Nagar of Jaipur, जिन्हें प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार मिला है, जिसे हम प्रिट्जर पुरस्कार आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज बोलते हैं। तो इसका सही आंसर है बालकृष्ण वी दोषी, ठीक है। जयपुर के विद्याधर नगर का डिजाइन किसने बनाया है? बालकृष्ण वी दोषी जी ने। कब बनाया? 1984 के अंदर, 1984 के अंदर, ठीक है। और ये जो है प्रिट्जर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं। तो पहले भारतीय, पहले राजस्थानी, पहले जो भी काम वर्ल्ड में करते हैं पहले पहले वो हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो first Indian to win the Pritzker पुरस्कार, प्रिट्जर अवार्ड, ठीक है, याद कर लोगे। 84 में इन्होंने विद्याधर नगर को डिजाइन किया था, ठीक है। ये इनकी इमेज है, देखो, देख लो ध्यान से, देख लो सभी ताकि आपको याद रहे। अगला क्वेश्चन है, 21वें जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उसमें Rajasthan में किन किन प्लेयर्स ने हमें कांस्य पदक दिलवाए हैं, ब्रॉन्ज मेडल दिलवाए हैं? ऑप्शन देखो आप सब लोग, सुंदर गुर्जर, सगुन चौधरी, सुंदर गुर्जर, सगुन चौधरी, ठीक है, ओम प्रकाश मिथरवाल, सुंदर गुर्जर और अपूर्वी चंदेला, ओम प्रकाश मिथरवाल, सगुन चौधरी और अपूर्वी चंदेला, ठीक है। तो इसका सही आंसर अपूर्वी चंदेला तो आएंगी ही आएंगे, साथ में ओम प्रकाश मिथरवाल। ये दोनों जो हैं 21वें कॉमनवेल्थ गेम में हमें कौन सा मेडल दिला के लाए हैं? कांस्य पदक। और कांस्य पदक बोले तो इंग्लिश में क्या बोलोगे? ब्रॉन्ज पदक, ब्रॉन्ज मेडल। क्या बोलोगे इसको? ब्रॉन्ज मेडल। तो याद कर लोगे अपूर्वी ओम, ठीक है, अपूर्वी ओम, ऐसे याद करो। मिथरवाल, मिथरवाल कहाँ के रहने वाले हैं? हम सबको पता है नीम कड़वा होता है, लेकिन हमारे जो ओम प्रकाश जी हैं वो उस नीम को भी मीठा बना सकते हैं, ठीक है, ऐसे याद कर लो। ओम प्रकाश मिथरवाल बिलोंग करते हैं नीमड़ी सीकर से। अपूर्वी चंदेला तो सबको पता है जयपुर से है, ठीक है, नीमड़ी सीकर से। इन्होंने महिला 10 मीटर एयर राइफल में हमें ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया है। ओम प्रकाश मिथल जी ने मैन पुरुष 10 मीटर एयर राइफल के अंदर हमें जो है ब्रॉन्ज मेडल, गोल्ड मैंने बोल दिया हो तो गलती से बोला होगा भाई, ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल हम लोगों को दिलवाया है, ठीक है। अच्छा, कॉमनवेल्थ गेम में ओम प्रकाश मिठरवाल का जो सिकरी से बिलोंग करते हैं, नीमड़ी गांव से, ये पहला अवार्ड है कॉमनवेल्थ गेम में। अपूर्वी चंदेला तो पहले भी लाती रही है, ओम प्रकाश मिथरवाल का पहला, तो इन्हीं की इमेज दिखा रही हूँ मैं, अपूर्वी चंदेला की पहले देख चुके हैं। ये है हमारे ओम प्रकाश मिथरवाल, सीकर से बिलोंग करते हैं, सही है। चलो, आप में से कौन कौन सीकर से हो लिख के बताना, अगर कोई सीकर से बिलोंग करते हैं। सीकर में वैसे भी नीम का थाना भी है, सबको पता ही होगा, है ना। चलो, 6 मार्च 2018 को 13वीं और 14वीं विधानसभा जो है हमारे, उसमें से 2018 के लिए बेस्ट विधायक, सर्वश्रेष्ठ विधायक का अवार्ड दिया गया है। तो ये पुरस्कार किसको मिला है, कौन से एमएलए को मिला है? सुंदर गोस्वामी, अभिषेक मटेरिया, हनुमान बेनीवाल या फिर गोविंद सिंह डोटासरा जो हमारे शिक्षा मंत्री हैं, किसको दिया गया है? ये अवार्ड दिया गया है वर्ष 2018 के लिए, ठीक है। तो इसका सही आंसर है अभिषेक मटेरिया। किसको दिया है? अभिषेक मटेरिया। अभिषेक मटेरिया, फिर क्वेश्चन आ सकता है इनका क्षेत्र कौन सा है, कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हैं? तो ये हमारे हनुमान जी के घने तगड़े भगत हैं, ऐसे याद करो, हनुमानगढ़ की नोहर कॉन्स्टिट्यूएंसी से आते हैं अभिषेक मटेरिया, ठीक है। और ये गंगानगर और हनुमानगढ़ से बेस्ट विधायक का अवार्ड जीतने वाले पहले एमएलए हैं। गंगानगर और हनुमानगढ़ से बेस्ट विधायक का अवार्ड किसी को पहली दफा दिया गया है, अभिषेक मटेरिया। यू यूट्यूब पे उठा के देखोगे तो वर्ल्ड लेवल पे कॉन्फ्रेंस पे Sports के लिए इन्होंने बोला है, इनकी स्पीचेज हैं, जाके देखोगे दिख जाएगी, ठीक है। ये देखो मटेरिया सर्वश्रेष्ठ विधायक, ये इमेज मैंने ले ही ली है ये, हाँ ये एक Sports का कुछ कॉन्फ्रेंस टाइप चल रहा था उसमें बोल रहे हैं, ठीक है, देख लो आराम से देख लो, क्लियर है सबको। अच्छा, फिर 10 मार्च 2019 को, ठीक है, महाराणा मेवाड़ अवार्ड जो दिए जाते हैं उसमें international colonel James Tod award जो दिया गया है 2018 वर्ष के लिए, ये सैंतीसवें महाराणा मेवाड़ फाउंडेशन अवार्ड दिए गए हैं थर्टी सेवेंथ 2018 में। किसको दिया गया? Professor R Madrid, doctor Paul T Craddock, ठीक है, ये क्रेडोक आएगा, यहाँ पे दोबारा से लिख रही हूँ बच्चों, क्रेडोक, ठीक है, ऐसा, और इलियस कैडी और जॉन डी स्मिथ। तो इसका आंसर क्या है? देखो colonel James Tod award, Tod का मतलब टोडलर, टोडलर किसको बोलते हैं? बच्चे को बोलते हैं। बच्चा किसमें झूलता है? क्रेडल में, क्रेडल मतलब झूले में, तो टॉड अवार्ड क्रेडल को मिला है, ठीक है। तो टॉड और क्रेडल, क्रेडल मतलब क्रेडोक, ऐसे याद करो।
ऐसे ही याद होंगी ये चीजें। डॉक्टर पॉल क्रेडोक, ठीक है। अब हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी यही याद कर लो, टोडलर मतलब बच्चा, बच्चा मतलब क्रेडल, झूले में झूल रहा है तो क्रेडोक, ठीक है। ये प्रोफेसर हैं आईआईटी कानपुर के, इनको अवार्ड किस फील्ड में दिया गया है? मेवाड़ की पेंटिंग के अंदर शोध करने के लिए, राइट रिसर्च और राइटिंग वर्क के लिए। किसके लिए? मेवाड़ की चित्रकला के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया। ये देखो इमेज देखो, इमेज देखो, ठीक है, ये है आईआईटी कानपुर के क्रेडोक, ठीक है, पॉल क्रेडोक, ठीक है। अच्छा, कुछ अवार्ड्स की इनकी डिटेल क्या करनी है, बहुत सारे <coughs> सॉरी एक सेकेंड देना मुझे, पानी पी लेती हूँ एक सेकेंड। हम्म, थैंक यू। देखो ये अवार्ड्स जो है ना महाराणा मेवाड़ फाउंडेशन के, इसमें कुछ अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड है, कुछ नेशनल है, कुछ स्टेट है, वो देख लेते हैं। देखो आसान है, कुछ नहीं करना। कर्नल जेम्स टॉड अवार्ड जो है एक ही अवार्ड इंटरनेशनल अवार्ड है। कब इस्टेब्लिश हुए इतना याद करने की जरूरत नहीं है, बस हम ये देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद नेशनल अवार्ड कौन कौन से हैं? चार हैं। एक इंटरनेशनल अवार्ड है, चार जो है हमारे वो नेशनल अवार्ड है। नेशनल अवार्ड कैसे याद करोगे? देखो हल्दी घाटी अवार्ड और हाकिम खान सूर अवार्ड, ठीक है, हाकिम खान सूर पठान अवार्ड। तो हल, हकीम जो है वो हल्दी लगाते हैं, ठीक है, हकीम जो है ट्रीटमेंट करेंगे हल्दी लगा के, तो ये नेशनल की कैटेगरी में आएगा, हल्दी हकीम, ऐसे याद करो। महाराणा उदय सिंह, महाराणा उदय सिंह को बचा के कौन ले गए थे? उनके जो वो था बनवीर, बनवीर से पन्याधाय, उन्होंने ही बचाया था। तो पन्याधाय और महाराणा उदय सिंह अवार्ड, ये दोनों भी नेशनल अवार्ड है। तो नेशनल अवार्ड कौन कौन से हैं? हकीम और हल्दी, ठीक है, हल्दी घाटी अवार्ड, हकीम खान सूर पठान अवार्ड, महाराणा उदय सिंह अवार्ड और पन्याधाय अवार्ड, ठीक है, नेशनल इंटरनेशनल हो गए। अब उसके बाद बाकी सारे स्टेट अवार्ड की कैटेगरी में आएंगे। दो जो हैं स्टेट ऑफ उदयपुर अवार्ड है, तो उदयपुर के जो अवार्ड है सिटी ऑफ उदयपुर, उदयपुर शहर के अवार्ड, उसमें जो है व्यक्तियों के नाम पे है, जो फतेह करके लाएगा उदयपुर को वही राज करने वाला है, ऐसे याद करो। तो स्टेट ऑफ उदयपुर अवार्ड है महाराणा राज सिंह और महाराणा फतेह सिंह अवार्ड, ठीक है। बाकी सारे स्टेट कैटेगरी में आ गए, Mewar award, Harit Rishi award, Kumbha award, Dagar Gharana, Sajjan Singh award, Rana Punia award, Aravalli award, याद हो गया, सिंपल। इंटरनेशनल टॉड, नेशनल में हल्दी हकीम, ठीक है, और उदय सिंह और पन्याध्याय, और सिटी ऑफ उदयपुर में राज और फतेह सिंह, ऐसे याद कर लो, हो जाएगा याद, ठीक है। ये जो है 2018 के अवार्ड की लिस्ट है, ठीक है, थर्टी सेवेंथ महाराणा मेवाड़ अवार्ड जो दिए गए, ठीक है, इसके अंदर किस किस को मिला? देखो कर्नल जेम्स टॉड वाला कहाँ गया? अच्छा ये बाकी सारे, कर्नल जेम्स टॉड तो क्रेडोक को मिला। पन्याधाय पुरस्कार किसको मिला? अब पन्याधाय जो है उनका जो बलिदान है, चंदन का बलिदान, वो छोटा मोटा बलिदान तो नहीं है, माता से भी बड़ा काम किया है। तो ये अवार्ड किसको मिला है? सुमाती। तो इस शब्द में सुमाती माता शब्द आएगा, त्रिपुरा की है, कहाँ के? त्रिपुरा की, और इनकी माता जी को।
सपन देव वर्मा, इनके पिताजी को, ठीक है, सपन देव वर्मा और सुमाती, इनको कौन सा अवार्ड मिला? पन्याध्याय अवार्ड। हकीम खान सूर पठान, सूर शब्द पकड़ लो तो सुरेश वाडेकर म्यूजिक के लिए किसको दिया गया है? हकीम खान सूर पठान, सूर सुर शब्द पकड़ लो, जो सुर अच्छा गाते हो तो सुरेश वाडेकर को दे दिया, ठीक है। हल्दी घाटी सम्मान किसको दिया गया है? स्वाति चतुर्वेदी। हल्दी कौन लगाएंगे? वेद लगाएंगे, वैद्य लोग लगाते हैं, तो इनके नाम में चतुर्वेदी आएगा। खोजी पत्रकारिता के रूप में इनको ये अवार्ड दिया गया है। उसके बाद महाराणा उदय सिंह अवार्ड जो उदय कर रहा है, शेषमणि, गीता शेषमणि को दिया गया है पशु अधिकारों के क्षेत्र में काम करने के लिए। बस हल्का हल्का माइंड में रखो। महर्षि हरित ऋषि सम्मान, हरित ऋषि, ऋषि कौन होते हैं? जो मनुष्यों में उत्तम हो, तो जो व्यक्ति नरोत्तम होगा उनको हम ऋषि बोलते हैं। तो ये अवार्ड मिला है डॉक्टर नरोत्तम पुजारी को और हेमंत कृष्ण मिश्र को। किसको मिला है? हेमंत कृष्ण मिश्र को और डॉक्टर नरोत्तम पुजारी को। डागर घराना सम्मान के पीछे घराना शब्द आएगा, कुछ नहीं याद करना म्यूजिक के लिए, उस्ताद बहुद्दीन डागर, तो इनके पीछे डागर तो आएगा ही आएगा, तो बहुद्दीन डागर जी को मिला है। महाराणा मेवाड़ सम्मान मिला है, ऐसे याद कर लो, इस बार एक महिला को मिला है महाराणा मेवाड़, तो मालिनी अवस्थी लखनऊ की है, बनारस सेनिया घराने की, कौन से घराने की प्रतिनिधि है? बनारस सेनिया घराने की, ठीक है, लखनऊ से। अरावली सम्मान, अरावली हमारे लिए तो हिमालय की तरह है ना, हमारे सिर का मान है, ताज है अरावली, तो अरावली पुरस्कार दिया गया है, उनके नाम के पीछे सिंह मान आएगा, संदीप सिंह मान को Sports के क्षेत्र में दिया गया है। अगर क्वेश्चन मान लो कर्नल जेम्स टॉड पे नहीं, इस पे आता है, तो आई थिंक अब आप सब लोग कर पाएंगे। इसको हटा देती हूँ, एक बार स्क्रीनशॉट सा सब ले लेना, ठीक है। अच्छा, आपको पीडीएफ की टेंशन रहती है, स्पेशल क्लास लूंगी मैं एक आधी अभी, उसमें जितनी Current Affairs करवा रही हूँ सबकी पीडीएफ एक ही क्लास में आप सबको दे दूंगी, ठीक है, परेशान नहीं होना पीडीएफ के लिए। अच्छा, उसके बाद दिल्ली के अंदर अगस्त 2019 में एक अंतर विश्व शिक्षा शिखर सम्मेलन हुआ, ठीक है, वर्ल्ड एजुकेशन समिट हुआ अगस्त 2019 में। इसमें हायर एजुकेशन में नवाचार के लिए, बेस्ट इनोवेशन के लिए और इनिशिएटिव लीडरशिप, मतलब कि नवाचार के लिए और नेतृत्व के लिए जो अच्छा पुरस्कार मिला है वो कौन से राज्य को मिला है, ठीक है, best innovation and initiative leadership award, Haryana, Rajasthan, Gujarat और उत्तर प्रदेश। अब तैयारी किसके पेपर की कर रहे हैं? Rajasthan की, तो किसको मिलेगा? हमें ही मिला है Rajasthan को, गुजरात गुजरात मत करके आ जाना इसमें। Rajasthan को हायर एजुकेशन में हमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, उसलिए ये अवार्ड हमें दिया गया है। Minister of state for higher education Bhanwar Singh Bhati ने ये अवार्ड रिसीव किया। इसमें हमने क्या किया, लड़कियों को जो फ्री शिक्षा दी है ना हायर उच्च शिक्षा के अंदर, सबको स्कॉलरशिप मिलती है, आपको पता होगा, पैसे आते हैं इंस्पायर प्रोग्राम से, उससे उससे, तो उसमें उसमें अब उच्च शिक्षा के अंदर जो लड़के और लड़कियों के दाखिले का रेशियो है वो रिवर्स हो गया है। लड़कियां सौ लड़कों पे एक सौ आठ लड़कियां एडमिशन लेती हैं, एवरी हंड्रेड बॉयज पे एक सौ आठ लड़कियां हायर एजुकेशन में जा रही है, तो ये हमारी एक अचीवमेंट है, ये भी पूछ सकते हैं। और इस सबमिट में आठ देशों के लोग आए थे, सत्रह राज्यों के लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। ये तो खैर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हो गया, क्लियर हो गया सबको, बोर तो नहीं हो रहे? चलो अगला क्वेश्चन है, Rajasthan की कौन सी मूवी को राष्ट्रीय सम्मान मिला है in category of best Rajasthani movie award मिला है हमें नेशनल फिल्म अवार्ड के अंदर, सिक्सटी सिक्स नेशनल फिल्म अवार्ड के अंदर फॉर द ईयर 2018, 2018 के लिए कौन सी मूवी को हमारी नेशनल फिल्म अवार्ड मिला है बेस्ट राजस्थानी फिल्म अवार्ड कैटेगरी में, ठीक है। मछली, घूमर, लोकरंग और टर्टल, तो ये अवार्ड मिला है हमारी कौन सी मूवी को? टर्टल, जिसका हिंदी का नाम है कछुआ, हिंदी का नाम है टाइटल कछुआ। ये इमेज देखो, ये इमेज देखो, टर्टल कछुआ, इसमें दिखाया गया है इंटरनेशनल लेवल पर जो पानी की समस्या है, वाटर क्राइसिस को कैसे एक व्यक्ति, ट्रू स्टोरी पर बेस्ड है ये, इंस्पायर्ड है, ठीक है, कैसे एक व्यक्ति पानी के लिए तरस रहा होता है, बिल्कुल ठीक है। इसको डायरेक्ट किया दिनेश यादव ने, प्रोड्यूस किया अशोक चौधरी ने, और इसके फिल्म स्टार कौन-कौन है? संजय मिश्रा, अमोल देशमुख, मुझे लग रहा है ये संजय मिश्रा ही होंगे, इतने नाटक मूवीज में आते हैं, आपने देखा ही हुआ होगा। ये वर्ल्ड वाटर क्राइसिस पे बेस्ड है, रियल स्टोरी है एक मिस्टर रामकरण चौधरी की, बागोद से बिलोंग करते हैं अपने Rajasthan के दहलोद गांव के, तो उनकी रियल स्टोरी से ये इंस्पायर है। तो नेशनल फिल्म अवार्ड मिला है बेस्ट राजस्थानी फिल्म कैटेगरी में, कौन सी मूवी को मिला है? टर्टल, हिंदी का नाम कछुआ, पानी के क्राइसिस के लिए, ठीक है। अब बिहारी पुरस्कार किसको दिया है? के के बिरला फाउंडेशन का पुरस्कार है 2018 का, 16 मई 2019 को दिया गया। ये डेट कोई नहीं पूछेगा आपसे कब दिया, नहीं नहीं, यही पूछेंगे वर्ष 2018 का बिहारी पुरस्कार किसको दिया गया, तो उसको दिया है बिहारी पुरस्कार। देखो आईएएस जो बनते हैं ना, बिहार वाले लोग ज्यादा बनते हैं, जो ज्यादा श्रेष्ठ होते हैं उनको दिया गया है। तो क्या क्या ऑप्शन है देखो, हिना खान, ममता कुलश्रेष्ठ, मनीषा कुलश्रेष्ठ और नंद भारद्वाज। तो इसमें मैंने ममता ऑप्शन पहले रख दिया, लेकिन ये नाम गलत है, नाम भी ढंग से पढ़ना होता है। मनीषा कुलश्रेष्ठ, किसको ये अवार्ड दिया गया है? मनीषा कुलश्रेष्ठ, राइटर हैं जयपुर से, ठीक है, जन्म इनका जोधपुर में हुआ है, बेसिकली अब जयपुर में रहती हैं। तो कौन सी बुक के लिए इनको मिला है? स्वप्न नाश। इनकी किताब का नाम क्या है? मनीषा, निशा आ रहा है, निशा से याद कर लो, नाश, सो रही थी सपने में, ऐसे याद कर लो। कौन सी बुक के लिए मिला है? मनीषा कुलश्रेष्ठा को स्वप्न नाश उपन्यास के लिए अवार्ड दिया गया है। जोधपुर में पैदा हुए, इनके और भी अवार्ड्स हैं, शिवगफ, शालभंजिका और पंचकन्या, यहाँ दो तो ठीक है वरना छोड़ दो। शिगफ, शालभंजिका, पंचकन्या। 2017 का ये पुरस्कार दिया गया था विजय वर्मा को लोका अवलोक के लिए, ठीक है, विजय वर्मा को लोका अवलोक के लिए। विजय वर्मा कुछ नाम याद आ रहा है? आई थिंक ये नाम है कर्ज मूवी में, ऋषि कपूर वाली मूवी देखिए, पिछले जन्म वाली, लोक अवलोक फिर से अवतार होता है, ऐसे भी याद कर सकते हो, मैं तो ऐसे ही याद करती हूँ। 2017 का विजय वर्मा लोक अवलोक, लोक पर लोक में वो घूम के दोबारा जन्म लेके आते हैं, ठीक है, तो उनको ये अवार्ड दिया गया था बिहारी पुरस्कार मनीषा कुलश्रेष्ठ स्वप्न नाश उपन्यास के लिए, और 2017 का विजय वर्मा को, राइट। चलो ये है भाई, देख लो मनीषा कुलश्रेष्ठ, और ये इनकी मूवी का उपन्यास का जो ऊपर का पेज कवर होता है बुक का वो है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं उपन्यास को, नॉवल टाइप है ना, स्वप्न नाश, सही है।
आई थिंक याद हुए होंगे सबको। एक क्विक रिवीजन मैं करवा देती हूँ, ठीक है, मुझे लग रहा है करवा देना चाहिए मुझे भाई, फिर थोड़ा सा हंसी मजाक करेंगे। मनीषा कुलश्रेष्ठ बिहारी पुरस्कार, ठीक है, Rajasthan best Rajasthani movie sixty six छियासठवें नेशनल फिल्म अवार्ड्स 2018 के लिए टर्टल कछुआ किसने डायरेक्ट की है? दिनेश यादव, अशोक चौधरी ने प्रोड्यूस किया, संजय मिश्रा, अमोल पालेकर जो है वो इसमें लोग हैं। वर्ल्ड वाटर क्राइसिस के ऊपर है, रामकरण चौधरी जी की लाइफ के ऊपर बनी हुई है, बागोद रीजन से आते हैं, दहलोद गांव के। चलो आगे देखो फटाफट। Rajasthan को हायर एजुकेशन में बेस्ट इनोवेशन, नवाचार और नेतृत्व के लिए अवार्ड दिया गया है। फिर foundation award colonel J Stott award किसको मिला है? क्रेडोक को मिला है। हल्दी घाटी अवार्ड किसको मिला है? वेदी चतुर्वेदी, हकीम खान सूर पठान सुर सुरेश वाडेकर, उदय सिंह अवार्ड गीता शेषमणि, हरित ऋषि नरोत्तम और हेमंत, नरोत्तम और हेमंत, डागर घराना बदरुद्दीन बहुद्दीन बहुद्दीन सॉरी डागर जी को मिला है। महाराणा मेवाड़ मालिनी अवस्थी अरावली अवार्ड किसको दिया गया है? सिंह मान, Sports के क्षेत्र में। हो गया याद? कितना टाइम लगता है? टाइम कुछ नहीं लगता रिवीजन में, हम खुद ही टाइम वेस्ट करते रहते हैं। Abhishek Materia MLA, best MLA का अवार्ड मिला है 2018, नोहर हनुमानगढ़ से आते हैं, गंगानगर हनुमानगढ़ के पहले व्यक्ति हैं जिनको बेस्ट एमएलए का अवार्ड मिला है। ये कौन है, कुछ याद आ रहा है? मिठरवाल, मिठरवाल, ओम प्रकाश मिठरवाल, कॉमनवेल्थ गेम में इनका पहला मेडल है, ब्रॉन्ज मेडल दिलवा के लाए हैं हमें। और साथ में Apurvi Chandela 10 metre air rifle event में। बालकृष्ण वी दोषी जयपुर का, क्या इन्होंने वो किया, विद्याधर नगर बस इसका डिजाइन बनाया था, इनको भी प्रिट्जगर पुरस्कार मिला है, ठीक है। उसके बाद English channel Gauravi Singhvi, Abhishek Singh Shekhawat weight lifting Samoa के अंदर गोल्ड मेडल, ठीक है। Heena Joshi Kazakhstan Kyrgyzstan athlete 400 metre relay race में गोल्ड मेडल, ठीक है। और राम अवतार सिंह जाखड़ वॉलीबॉल, ठीक है, इंटरनेशनल वॉलीबॉल में गए हैं, झुंझुनू के हैं, शेखावत और झुंझुनू ये दोनों ही झुंझुनू के हैं, शेखावत और जाखड़ जी, ठीक है। और ये है हमारी अरुंधति एशिया की बेस्ट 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 मुक्केबाज का अवार्ड इनको दिया गया है। आई होप सबको क्लियर हो गए होंगे। थोड़ा सा हंस मजाक कर लेते हैं भाई, ठीक है। पेपर में हालत क्या हो रही है अभी आप सबकी, पढ़ रहे हो सब बैठ के, लेकिन क्या होता है घर पे पढ़ रहे होते हैं, पांच मिनट के लिए मोबाइल उठाएंगे हम लोग, ठीक है, कितना मर्जी पढ़ लो, कितना मर्जी पढ़ लो, पांच मिनट के लिए मोबाइल उठाएंगे, घर वाले उसी टाइम देख लेते हैं। ऐसा होता है ना, घर वाले उसी टाइम देख लेंगे, अरे यार ये तो पढ़ ही नहीं रहा है, है ना, ऐसा होता है। और एग्जाम में ये तो चलो आपका प्रीलिम्स है, यहाँ पे ये कोई चक्कर नहीं है मेंस वाला, वरना खुद को आता हो ना होता हो इतनी टेंशन नहीं होती। ज़्यादा टेंशन कब होती है, जब दूसरा बंदा एक्स्ट्रा शीट ले रहा होता है, ये फीलिंग आती है मेन्स का जब पेपर दे रहे होते हैं RAS का, ठीक है। तो ऐसे हंसते मुस्कुराते हुए याद कर लो। मेरी जितनी कोशिश है, जितने मेरे से हो पाएंगे मैं मैक्सिमम आपको कवर कराऊंगी Current Affairs और प्लस कम्युनिटी का आप लोग पार्ट पढ़े, ताकि नोटिफिकेशन के टाइम पे एक एक महीने शॉर्ट में भाग दौड़ के तैयारी ना करनी पड़े। RAS PATWARI वाले बच्चे अभी से सीख जाओ, प्लस को ज्वाइन कर लो, ठीक है, बहुत मजे आएगा आपको पढ़ने में। जैसे यहाँ पे आ रहा है रेफरल कोड है RASCRACKER, और आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, क्यों नहीं सब्सक्राइब कर रहे हो आप लोग?
नोटिफिकेशन नहीं चाहिए आपको, लाइक सब्सक्राइब शेयर करो, इसको वायरल कर दो वीडियो को, ठीक है, जितना हो सके। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना। फिर भी मुझसे कोई बात करनी हो फेसबुक पेज पे फॉलो कर लो, और ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। अगली वीडियो में मिलूंगी। कैसी लगी वीडियो बताना ज़रूर है, प्लीज़ बताना कमेंट्स में। सब्सक्राइब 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 कर लो, ठीक है। Thank you so much, have a nice day, take care, घनी घनी राम राम।